सभी को नमस्कार, सत श्री अकाल साਰਿਆਂ ਨੂੰ। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और इस सर्दियों में तो आप सभी लोग अपने अपने घरों में रजाइयों में बैठे होंगे। आज मकर संक्रांति का त्यौहार है, तो इस त्यौहार की मेरी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत बधाइयाँ। आज मैं अपने खेतों पर घूमने आया। वैसे मैं रोज़ ही अपने खेतों पर घूमने आता हूँ, लेकिन आज मैंने कुछ ख़ास पाया कि क्यों ना आप लोगों से कुछ बातें शेयर की जाएं। मेरा एक प्रश्न है कि इस दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज़ क्या है? अगर मेरी माने या मेरे लिए तो इस दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज़ है वो सिर्फ एक ही है और वो है हमारा nature, हमारी प्रकृति। ये दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज़ है जो दिल को इतना सुकून पहुंचाती है कि कुछ बता, इसको बयां नहीं कर सकते कि कितना सुकून। मैं जिस जगह पर खड़ा हूँ यहाँ का जो तापमान है वो छः डिग्री सेंटीग्रेड है इस समय, तो सर्दी आप समझ सकते हैं बहुत ही ज़्यादा है। ये जो प्रकृति की जो सुंदरता है उसको मैं जो महसूस, मैं एक बार आप लोगों से भी साझा करना चाहूँगा कि आप लोग सोचिए, एक बार अपनी आंखें बंद करिए और आप बस मन ही मन सोचिए कि आप ऐसी जगह पर खड़े हैं जहाँ पर चारों ओर हरियाली ही हरियाली है, सर्दियों का मौसम है, ओस जो है बूंदों के रूप में आपके ऊपर गिर रही है, चिड़ियाँ चहचहा रही हैं, पेड़ पौधों जब हवा टकराती है तो पत्तियों पर झरने बूंद ओस की बूंदें जो झड़ती हैं उसकी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है।
वो कर पा रहा।
नीचे नदी बह रही है, आप उसके पास खड़े हैं, मछलियाँ उसमें कूद रही हैं, उसकी जो आवाज़ आपके कानों में गूंज रही है। मतलब कितना ही खूबसूरत नज़ारा हो सकता है। तो एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि ऐसे सर्दियों के मौसम में ख़ासकर आप लोग एक बार अपने गांव जाइए, अपने घर जाइए और अपने खेतों में जा कर के इस मौसम का आनंद उठाइए, लुत्फ़ उठाइए। जो सुकून मिलता है उसको मैं बयां नहीं कर सकता कि क्या ही सुकून मिलता है। और अपनी पेड़ पौधे लगाइए, nature का असली जो मज़ा है वो लीजिए, देखिए कि कितना खूबसूरत हमारा nature है। इस दुनिया की भाग दौड़ से कहीं दूर निकल जाइए, खेतों में अकेले और बैठे हैं और चारों तरफ माहौल एकदम शांत, सिर्फ पक्षियों की आवाज़ें आ रही हैं, जानवरों की आवाज़ें आ रही हैं, हवा चल रही तो बूंदें उसकी झड़ रही पत्तियों के ऊपर, उसकी आवाज़ें आ रही हैं। तो कितना ही शांत और सुंदर नज़ारा हो सकता है, आप लोग बस इसे इमेजिन करिए। तो अंत में बस इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर और भी तुम्हें कुछ अच्छा करना है तो किसानी करिए, खेती करिए, एक बार ज़रूर। जय जवान जय किसान।